Log normal distribution को समझने के लिए पहले हम normal distribution को क्विकली समझ लेते हैं। ये लोगों की हाइट का डेटा सेट है और अगर उस, उसका हिस्टोग्राम प्लॉट करोगे तो कुछ ऐसा दिखेगा। हिस्टोग्राम मतलब फ्रीक्वेंसी होती है वाई एक्सिस पे, मतलब दो लोगों की हाइट 4.5 और 5 के बीच में है एटसेट्रा। तो ये जो कर्व है उसको बोलते हैं बेल कर्व और इसको normal distribution भी बोलते हैं। नेचर में बहुत सारे एग्जाम्पल है, जैसे टेस्ट स्कोर होता है वो ज़ीरो से हंड्रेड के बीच में होता है, तो मोस्टली लोगों का एवरेज स्कोर आता है सिक्सटी टू सिक्सटी के अराउंड में। कुछ कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका स्कोर ज़्यादा होता है, कुछ कुछ ऐसे होते हैं जिनका स्कोर कम होता है। तो ये भी एक normal distribution का एग्जाम्पल है। तीसरा एग्जाम्पल है normal distribution का एम्प्लॉय परफॉर्मेंस। लेकिन अब लोगों की income का डेटा सेट देख लो, इसमें क्या होगा कि ये यूनाइटेड स्टेट्स डॉलर में income है। यहाँ पे यूएस में मोस्टली income पचास हज़ार डॉलर के आजू बाजू होती है लोगों की एवरेज, मतलब मोस्ट ऑफ द पीपल की। लेकिन बाद में हाई income वाले लोग भी होते हैं जो दो लाख डॉलर कमाते हैं, तीन लाख। आप अगर उससे भी हाई रेंज में जाओ जैसे वन बिलियन वगैरह, तो you know जो बहुत पैसे वाले लोग होते हैं वो बहुत ज़्यादा पैसा कमाते हैं। तो ये जो कर्व है वो थोड़ा डिफरेंट है, ये राइट स्क्यूड कर्व है, मतलब ये जिसकी जो टेल है वो ऐसी लंबी चली जाती है, वन बिलियन टेन बिलियन, मतलब लोगों की income काफ़ी हो सकती है, ऑल्दो ऐसे लोग बहुत कम हो गए। लेकिन ये जो distribution है ये थोड़ा डिफरेंट है, ये normal distribution नहीं है। Normal distribution में आपने देखा था कि ऐसे equal size you know left और राइट में सिमेट्रिक चार्ट होता है, यहाँ पे एसिमेट्रिक होता है, राइट स्क्यूड कर्व होता है। अब इस एक्स एक्सिस को मैं लॉग फंक्शन अप्लाई करूं तो जस्ट इमेजिन करो कि इसको मैंने लॉग फंक्शन अप्लाई किया तो ये distribution normal बन जाएगा। देखा यहाँ पे टेन के हंड्रेड एवरी इक्वल इंटरवल मैं मल्टीप्लाई करूंगा उसको, आ, एक जीरो से टेन के हंड्रेड के वन मिलियन what ever. तो ये करने से ये जो distribution है वो नॉर्मल हो जाता है। तो बेसिकली हुआ क्या कि मैंने जब कोई distribution है उसको लॉग लिया और वो अगर normal distribution बन गया तो मेरा जो ओरिजिनल डेटा सेट है उसको बोलते हैं लॉग नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड। तो हमने जो ये income का डेटा सेट देखा वो है log normal distribution का एक एग्जाम्पल। अगर कोई पेशेंट हो वो कितने दिन हॉस्पिटल में रहेगा, ये भी log normal distribution होता है, क्योंकि मोस्ट ऑफ द पेशेंट दस पंद्रह दिन में रिलीज हो जाते हैं। लेकिन कुछ कुछ पेशेंट क्रोनिक इल होते हैं, तीन सौ डे भी लगते हैं, चार सौ डे भी लगते हैं, तो ये राइट स्क्यूड कर्व हो जाता है। एडवर्टाइजिंग बजट भी कोई कंपनी का देख लो, छोटी कंपनी, मिड कंपनी का बहुत बजट नहीं होगा, लेकिन बड़ी बड़ी कंपनी होगी 500 मिलियन भी होगा, 1 बिलियन भी होगा, 10 बिलियन भी होगा। ये भी एक राइट स्क्यूड कर्व है। तो ये सारे एग्जाम्पल हुए log normal distribution के। अब इसका data science में कैसे यूज होता है? वेल, हमने पहले भी अपने वीडियो में देखा था कि आप लोन अप्रूवल का मॉडल बिल्ड कर रहे हो, लो पर्सन के नाम, क्रेडिट स्कोर, इनकम पर फिर लोन अप्रूव होती है कि नहीं वो अप्रूव वो आप कर रहे हो। लेकिन कुछ कुछ सैंपल ऐसे होंगे जिनकी इनकम ज़्यादा होगी, जैसे पूजा है, बहुत पैसे वाली लड़की है, उसके पास बहुत सारे पैसे हैं। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हो गए जिसमें बहुत हाई हाई इनकम वाले लोग रहेंगे। तो जब आप इसका यूज़ करके जब मॉडल बिल्डिंग करते हो तो होता क्या है कि कुछ हाई वैल्यू होने से आपका मॉडल की एक्यूरेसी अच्छी नहीं आती है। लेकिन अगर आप उसको लॉग ट्रांसफॉर्म कर दो, ये देखो मैंने लास्ट कॉलम दी है जिसमें मैंने इस इनकम पे लॉग फंक्शन करके कर दिया, तो जो पूजा की जो इनकम है वो यहाँ पे इतनी हो गई, देखो 5.7, 4.8, तो ये सेम स्केल में आ गया। तो ये होने से आपके machine learning मॉडल की एक्यूरेसी अच्छी आती है। अब हम थोड़ा कोड देखते हैं पाइथन का। मैंने ये यूएस इनकम जो है हाउस होल्ड इनकम, उसका रियल डेटा सेट यहाँ पे इस Website सेंसस डॉट गवर्नमेंट पे जाके लिया है। इस डेटा सेट में यहाँ पे मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, यहाँ पे पहले कॉलम में लोगों की इनकम और इतनी इनकम ग्रुप में कितने लोग हैं, ये डेटा सेट है। ये बड़ी एक्सेल फाइल है तो उसमें उसको मैंने शॉर्ट फाइल करके ये छोटी वाली एक एक्सेल फाइल क्रिएट की है जिसमें सिर्फ लोगों की इनकम और काउंट है। देखो इनकम और काउंट, और मैंने दो लाख डॉलर तक ही रखा है। एक्चुअली में ज़्यादा वैल्यूज़ होती है यहाँ पे देखो, लेकिन लोगों ने क्या टू लाख फिफ्टीन ओवर किया है तो इसको मैंने निकाल दिया है। अब इसको मैं जुपिटर नोटबुक में दिखाता हूँ। उसको तो पहले मैंने डाउन लोड कर दिया डेटा फ्रेम में, तो जब डेटा फ्रेम में लोड किया तो डेटा फ्रेम ऐसे दिखते हैं। और seaborn library का यूज़ करके मैंने जब प्लॉट किया तो देखा log normal distribution आ गया। यहाँ पे लेफ्ट में ऐसा कर्व है और बाद में राइट में जाके टेल बनती है। ये टेल एक्चुअली लंबी बन सकती थी अगर मैंने ज़्यादा एग्जाम्पल्स लिए होंगे, तो ये बड़ी टेल बनती है। ओके, और अगर एक्स एक्सिस को आप लॉग ले लो, देखो मैंने यहाँ पे सेम प्लॉट सिर्फ एक ही लाइन नहीं ऐड की है जिसमें उसको एक्सिस को लॉग बना दिया है, तो ये थोड़ा normal distribution जैसा हो गया। I know थोड़े बार ज़्यादा ज़्यादा मतलब यहाँ पे वेट ज़्यादा है, लेकिन ये एक थोड़ा आप ऐसा देखो ना बेल कर्व जैसा हो गया, देखो normal distribution हो गया यहाँ पे। तो बस ये कोड की लिंक मैंने दी है नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में, आप इस पे प्ले कीजिए। ये कोड में खास कुछ है नहीं, सिर्फ मैं प्लॉटिंग करके आपको distribution दिखा रहा हूँ। अदरवाइज रियल लाइफ में लॉग ट्रांसफॉर्म का यूज़ होता है प्री प्रोसेसिंग के स्टेज में, जिससे आपकी मॉडल की एक्यूरेसी बढ़ सके। होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आया है तो प्लीज़ आपके फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए।